Hello friends, good morning to all of you. Study India Adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। ये है आरआरबी एनटीपीसी जो एग्जाम हो चल रहा है उससे रिलेटेड है। आरआरबी एनटीपीसी का आरआरबी का रांची जोन, ध्यान से सुनना है। आरआरबी का रांची जोन में एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जाने वाली है, पूरा डिटेल एनालिसिस विथ 100% प्रूफ के साथ में आपको दिखाया जा रहा है। बस इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा तभी पूरा डिटेल आपको समझ में आ जाएगा कि इस जोन में कितना कट ऑफ जाने की उम्मीद है, ताकि आपको इससे बेनिफिट ये होगा कि आप अभी से ही सीबीटी टू के फुल प्रिपेयर में लग जा सके। ठीक है, लगभग 90% स्टूडेंट का जो है एग्जाम हो चुका है, कुछ स्टूडेंट का बचा हुआ जो जल्द ही लगभग कंटिन्यू एग्जाम हो रहा है। उसके बेसिस पे हम लोग देख रहे हैं, पूरा एनालिसिस किए हैं कि किस जोन आपको आरआरबी रांची जोन में कट ऑफ क्या जो है जाने की उम्मीद है। ऑलरेडी जो है 5 से 6 जोन का ऑलरेडी एनालिसिस आप लोग को इस चैनल पर अपलोड कर दिया हूं, जाकर के वो देख लीजिएगा। ठीक है, और वीडियो को सभी लोग लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है और चैनल पर railway ntpc ग्रुप डी का सबसे धांसू क्लासेस भी करवाया जाता है। ठीक है, तो बात करते हैं आरआरबी का जो है रांची जोन। और सबसे बड़ी बात कि जो है आरआरबी का आरटीआई का एक रिपोर्ट आया है जिसमें एनटीपीसी सीबीटी वन का कट ऑफ का जो है ना पैटर्न ही चेंज हो गया है, बिल्कुल चेंज हो गया है। वो क्या चेंज हुआ है मैं आरटीआई का रिपोर्ट भी बताऊंगा और ये कट ऑफ एनालिसिस भी करूंगा। तो सबसे पहले आपको आरटीआई की रिपोर्ट पे एक नजर डालते हैं। ये जो आरटीआई का रिपोर्ट है ना, आरआरबी का मालदा जोन का है, आरआरबी का मालदा जोन का है। ठीक है ना, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ भी आरआरबी मालदा जोन। ये एक ऑब्लिक 2019 एनटीपीसी का ये जो है एनालिसिस जो है आप स्टूडेंट, कोई स्टूडेंट ने जो है आरटीआई डाला था तो उसका जो है आंसर रिप्लाई आया है। तो आपको सीबीटी वन के कट ऑफ पर नजर डालने से पहले आपको पता होना चाहिए कि बहुत से चैनल वाले, बहुत से स्टूडेंट बता रहे हैं कि ये जो है कट ऑफ जो सीबीटी वन में जाएगा वो जो है कॉमन कट ऑफ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, कॉमन कट ऑफ नहीं जाने वाला है। जैसे अगर आप में से कोई स्टूडेंट रेलवे जेई, इससे पहले रेलवे जेई का जो एग्जाम हुआ था उसका अगर एग्जाम दिए होंगे तो आपको पता चल गया होगा, क्योंकि उसमें भी आपको कॉमन कट ऑफ सीबीटी वन में नहीं गया था, उसमें गया था आपको जो है पोस्ट वाइज कट ऑफ गया था, जो आपने पोस्ट प्रेफरेंस डाला था उसके बेसिस पर उस पर कट ऑफ गया था। और सेम कंडीशन आरआरबी एनटीपीसी में होने वाला है, आरआरबी एनटीपीसी में होने वाला। देख सकते हैं यहाँ पे चौथा नंबर में आंसर रिप्लाई में आया है कि there will be separate cut off of there will be separate cut off CBT one of each post, यानी प्रत्येक पोस्ट का जो है सेपरेट कट ऑफ इस जो है आप RRB NTPC में जाने वाला है, ठीक है। देख सकते हैं आर ये जो है वन स्लैश दो हजार उन्नीस का जो है, और बहुत से क्वेश्चन इन्होंने स्टूडेंट पूछे थे, लेकिन हम लोग को मेन यहाँ पे जानना है कट ऑफ कैसे जाने वाला है। तो आपको भी पता चल गया कि ये separate cut off post wise जाने वाला। ऑलरेडी मेंशन भी किया गया था नोटिफिकेशन में कि सीबीटी टू जो होगा आपका वो आपका लेवल वाइज होगा। तो लेवल वाइज कैसे होगा, जब सेपरेट क्वालिफाई कीजिएगा पोस्ट वाइज तभी तो पोस्ट के अनुसार लेवल वाइज एग्जाम होगा। सेम थिंग वही चीज है कि आपका separate cut off CBT one में आने वाला है, ठीक है। Separate, sorry separate cut off नहीं, आपको पोस्ट वाइज कट ऑफ जो है आपको आने वाला है। Separate cut off of CBT one for each post, each post प्रत्येक पोस्ट वाइज आने वाला है सीबीटी वन का कट ऑफ, ठीक है ना, जो पोस्ट प्रेफरेंस आपने डाला है। चलो ये, ये चीज तो हम लोगों ने कंफर्म कर लिया कि ये जो है सेपरेट कट ऑफ तो आने वाला है, लेकिन ये प्रत्येक post wise separate cut off आने वाला है, ठीक है। अब हम लोग एक नजर डालते हैं कट ऑफ पे। तो कट ऑफ पे जान, ये 2021 के कट ऑफ जानने से पहले आपको एक नजर डालना पड़ेगा 2015-16 में जो वैकेंसी आया था उसका क्या कंडीशन रहा था। तो हम लोग रांची जोन की भी बात कर रहे हैं, तो देख सकते हैं RRB रांची जोन में टोटल जो पहले वैकेंसी आया था 2015 में पांच सौ बासठ वैकेंसी आया था, जिसमें 225 वैकेंसी को जो है डिक्रीज कर दिया गया था, खत्म कर दिया गया था, ठीक है ना, पोस्ट को हटा दिया गया था, क्योंकि आरआरबी के द्वारा जो 2015 में नोटिस आया था उसमें कुछ पोस्ट जो फॉर्म भराया था उसके बाद पोस्ट को जो है प्रत्येक आरआरबी में कुछ ना कुछ पोस्ट को हटाया गया था, ठीक है, डिक्रीज किया गया था। तो टोटल वैकेंसी यहाँ पे कितना बच गया था, तीन सौ सैंतीस, यानी टोटल तीन सौ सैंतीस स्टूडेंट को सिलेक्शन इस जोन में हुआ था 2016 के एग्जाम में, ठीक है। तो दो, तीन सौ सैंतीस सीट पे उस वक्त क्या कट ऑफ गया था वो चीज सबसे पहले देखते हैं। तीन सौ सैंतीस सीट पे उस वक्त जो कट ऑफ गया था, ये कट ऑफ गया था, ये hundred percent official cut off है, ये hundred percent official cut off है। तीन सौ सैंतीस सीट उस वक्त था, ठीक है। और इस वक्त क्या सीट है जी, 2021 के जो एग्जाम हो रहा है तेरह सौ छियासी सीट है। तीन सौ सैंतीस तीन चौके बारह, यानी चार गुना से भी ज्यादा सीट यहाँ पे दिखने को मिल रहा है इस वर्ष, ठीक है। चार गुना से भी ज्यादा वैकेंसी इस वर्ष जो है दिखने को मिल रहा है RRB रांची जोन में पिछले ईयर के कंपेयर में, 2015 के कंपेयर में, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पे लास्ट जो फॉर्म भरने का डेट था इकतीस तीन दो हजार उन्नीस था, और यहाँ पे उस वक्त अगर फॉर्म जो भराया था चार लाख सतासी हजार पांच सौ अंठानवे स्टूडेंट यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किए थे। अगर आपने इस जोन से रजिस्ट्रेशन किए होंगे तो आपका पता होगा दो सौ इकहत्तर यहाँ का बोर्ड का कोड है, इस टाइप का आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आया होगा। टोटल सीट है तेरह सौ छियासी, और अगर रजिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग अगर कंपटीशन देखा जाए तो तीन सौ इक्यावन स्टूडेंट जो है यहाँ पे एक सीट पे फाइट कर रहे थे। लेकिन इसका कोई मतलब नहीं रहा क्योंकि स्टूडेंट जो है अब ना प्रेजेंटिंग बहुत कम हो रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं टोटल जो सीट था तीन सौ सैंतीस, तीन सौ सैंतीस सीट के लिए सीबीटी वन का कट ऑफ किया गया था। ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन का कट ऑफ है, ध्यान से सुनिएगा, ये नॉर्मलाइजेशन के बाद का कट ऑफ है। आरआरबी रांची जोन में जनरल का तिरसठ पॉइंट सेवन फाइव गया था, ओबीसी का संतावन पॉइंट टू नाइन गया था, एससी का पैंतालीस पॉइंट फोर एट गया था, एंड एसटी का अड़तालीस पॉइंट फाइव एट गया था। ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन के बाद का कट ऑफ है, ठीक है, दो हज़ार पंद्रह के एग्जाम में। लेकिन उस वक्त नॉर्मलाइजेशन में बहुत से शिफ्ट में जो है ना नंबर ज्यादा बढ़ते थे, यानी पंद्रह से बीस से तीस नंबर तक भी हाईएस्ट बढ़ जाता था। लेकिन अब जो है फॉर्मूला चेंज हो गया है। आरआरबी के द्वारा नोटिस जारी किया गया था कुछ दिन पहले कि जो है फॉर्मूला चेंज हो गया है, जिसमें से जो है अब नंबर उतना ज्यादा नहीं बढ़ेगा, पांच से दस नंबर मान के चलते हैं कि अब बढ़ने की उम्मीद है। तो अभी जो है एग्जाम में प्रेजेंटिंग बहुत ही कम हो दिखने को मिल रहा है। बहुत से स्टूडेंट है ना जो है रिव्यू दे रहे हैं कि यहाँ पे पचास परसेंट चालीस परसेंट प्रेजेंटिंग है। मान के चलते पचास चालीस नहीं, हम लोग ज्यादा मान के चलते हैं कि मान लेते हैं सत्तर परसेंट स्टूडेंट अगर यहाँ पे एग्जाम दे रहे हैं तो टोटल चार लाख सतासी हजार पांच सौ अंठानवे का सत्तर परसेंट देखते हैं तो तीन लाख इकतालीस हजार तीन सौ अठारह स्टूडेंट यहाँ पे एग्जाम दिया है, ठीक है, तीन लाख इकतालीस हजार तीन सौ अठारह। लेकिन इससे कम ही दिया होगा क्योंकि स्टूडेंट का जो है प्रेजेंटिंग बहुत ही कम देखने को मिल रहा है वहां पे, ठीक है। अगर इसके बेसिस पे देखते हैं कंपटीशन एक सीट पे कितना हो रहा है तो दो सौ छियालीस स्टूडेंट एक सीट पे फाइट कर रहे हैं। और आपको पता है कि इस वर्ष जो रिजल्ट आने वाला है वो बीस गुना रिजल्ट आने वाला है सीट का, यानी तेरह सौ छियासी सीट है तो इसका बीस गुना करते हैं तो सत्ताईस हजार सात सौ बीस स्टूडेंट का जो है ना यहाँ पे सीबीटी वन में रिजल्ट आने वाला है, सत्ताईस हजार सात सौ बीस स्टूडेंट का। तो इसके बेसिस पे अब क्या कट ऑफ जाने की उम्मीद है, ये जो कट ऑफ मैं आपको डिसाइड किया हूं ये रॉ मार्क्स के अकॉर्डिंग है, ध्यान से सुनिएगा, रॉ मार्क्स के अकॉर्डिंग है, ठीक है ना। नॉर्मलाइजेशन के बाद इसमें कुछ दो चार नंबर दो तीन नंबर इंक्रीज भी हो सकता है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का कुछ पता नहीं, रेलवे का क्या फंडा है, किस शिफ्ट में कितना नंबर बढ़ जाए, किस शिफ्ट में कितना कम बढ़ जाए, वो डिपेंड करता है। वो एनालिसिस रेलवे जब हार्ड शिफ्ट को मीडियम शिफ्ट लो शिफ्ट ये सब देखता है ना, उसके बेसिस पे। तो हम लोग रॉ मार्क्स अगर इतना इसके आसपास आ रहा है ना तो आपको सीबीटी टू में अभी से ही फुल प्रिपेयर में लग जाना पड़ेगा, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, जनरल में अगर अंठावन के आसपास आपका सही हो रहा है तो आप अभी से ही सीबीटी टू के प्रिपेयर में लग जाओ। ओबीसी में छप्पन के आसपास अगर आपका सही हो रहा है तो सीबीटी टू के फुल प्रिपेयर में अभी से ही लग जाओ। ईडब्ल्यूएस से अगर चौवन के आसपास सही हो रहा है तो आप भी सेफ स्कोर में हो। एससी में पचास के आसपास आ रहा है तो आप भी सेफ स्कोर में हो। एसटी में अड़तालीस के आसपास आ रहा है तो आप भी सेफ स्कोर है। ये जनरल मैं आपको बता रहा हूं इस जो है ना, क्योंकि आपको जो फॉर्म भरा है इस वर्ष ग्रेजुएशन लेवल और जो है आपको इंटरमीडिएट लेवल ऐसे करके भरा है। लेकिन ग्रेजुएशन लेवल वाले जो ग्रेजुएट स्टूडेंट है वो तो इंटरमीडिएट में भी जो मतलब एलिजिबल थे और ग्रेजुएट में भी एलिजिबल थे, आपको पता है। लेकिन आपको जो कुछ पोस्ट ऐसा है, क्योंकि पोस्ट वाइज आपको कट ऑफ जाने वाली है, तो कुछ पोस्ट ऐसा है जो कि टेंथ सॉरी इंटरमीडिएट लेवल वाली है, ट्वेल्थ लेवल वाली, उसका कट ऑफ कुछ ज्यादा जाने वाली है, ठीक है, उसका कट ऑफ कुछ ज्यादा जाने वाले। जैसा कि आपने आरआरबी एएलपी टेक्नीशियन का एग्जाम दिए होंगे तो आपको पता होगा कि जो टेंथ ट्वेल्थ लेवल का जो वैकेंसी था उसका सीट कम था, जिसका कट ऑफ जो है काफी ज्यादा गया था, ठीक है। एज कंपेयर टू देखा जाए तो उस जो है टेक्निकल जो पोस्ट था, टेक्नि जो आपको टेक्नीशियन और एएलपी से, ठीक है ना। तो इस वर्ष भी कुछ दिखने को मिलेगा ज्यादा, लेकिन उतना डिफरेंस नहीं दिखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, ग्रेजुएशन से ज्यादा आपको कट ऑफ दिखने को मिलेगा ट्वेल्थ वाली पोस्ट जो भी है, जिस जोन में भरे हैं उस जोन में, इस जोन में भी ट्वेल्थ वाली पोस्ट है, कुछ कुछ पोस्ट वो देख लीजिएगा, आपने फॉर्म भरा होगा तो, तो उसका कट ऑफ कुछ ज्यादा जाने वाले है। लेकिन ऑन एन एवरेज अगर इसके आसपास नंबर अगर आ रहा है तो आप सीबीटी टू का प्रिपरेशन में अभी से ही लग जाओ, क्योंकि सीबीटी टू में जो है ज्यादा समय आरआरबी नहीं देता है, ठीक है ना। तो आई होप, आशा करता हूँ ये एनालिसिस आप लोगों को काफी हेल्पफुल रहा होगा, ताकि आप सीबीटी टू का प्रिपरेशन अच्छे से कर सकें, ठीक है ना। बाकी और भी जोन का अपलोड कर दिया गया है और कुछ कुछ जोन का बचा हुआ है तो वो कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में, वो जो है जल्द ही एनालिसिस करके अपलोड कर दिया जाएगा। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना वो कर लीजिएगा, क्योंकि ये चैनल पे आपको railway ntpc ग्रुप डी का धमाकेदार क्लासेस भी करवाया जाता है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं फिर अगेन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।